नमस्कार दोस्तों, जैसे जैसे education पॉलिसी में कमियां बढ़ रही थी तो ब्रिटिशर्स ने अलग अलग कमीशन और कमिटीज़ बिठाई education पॉलिसी को इम्प्रूव करने के लिए। इसमें से एक थी Hartog Committee 1929। तो इस कमेटी के चेयरमैन कौन थे? Sir Philip Joseph Hartog. 1929 में दो तरह की thoughts प्रवेल कर रही थी। कुछ लोग चाहते थे कि क्वालिटी ऑफ education इम्प्रूव हो और कुछ लोग चाहते थे कि rapid expansion हो education की, कि mass education हो, ज़्यादा लोग पढ़ेंगे तो वो ज़्यादा country के लिए कंट्रीब्यूट कर पाएंगे। तो इस कमीशन ने गवर्नमेंट की अटेंशन खींची किसकी तरफ? mass education की तरफ या primary education की तरफ, रादर देन Secondary और University Education की तरफ। इन्होंने बोला कि आप यूनिवर्सिटी और Secondary Education के ऊपर तो ध्यान दे रहे हो, बट mass education के ऊपर या primary education के ऊपर आपका ध्यान नहीं है, आपको वहाँ पे ध्यान देना होगा। ये कमेटी सेटिस्फाई नहीं थी जिस हिसाब से इंडिया में literacy ग्रो कर रही थी। इन्होंने हाईलाइट करा कि आप Wastage और Stagnation कर रहे हो primary level के ऊपर। अब देख लेते हैं इनकी मेजर रिकमेंडेशन क्या थी। पहले तो इन्होंने primary education के ऊपर एम्फेसाइज करा कि अगर आप इंडिया में education का स्टैंडर्ड बढ़ाना चाहते हो तो आपको primary education के ऊपर ध्यान देना होगा। पर इसके लिए कोई जल्दी नहीं है, कोई कंपल्शन नहीं है कि आपको जल्दी जल्दी ये करना होगा, आप धीरे धीरे भी इसको कर सकते हो। इन्होंने बोला कि जो डिजर्विंग स्टूडेंट है, जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट है, वही हाई स्कूल या इंटरमीडिएट स्टेट तक जाएं, जबकि जो एवरेज स्टूडेंट है, जो कमज़ोर स्टूडेंट है, उनको डाइवर्ट कर दिया जाए टूवर्ड वोकेशनल कोर्सेस, जिससे वो अपने आप को स्किलफुल कर सके और कामकाज कर सके। ये वोकेशनल कोर्स आठवीं स्टैंडर्ड के बाद में उनको ऑफर किया जाएगा। इन्होंने बोला कि अगर आप education को सुधारना चाहते हो तो पहले आपको टीचर्स की क्वालिटी, ट्रेनिंग, स्टेटस, पे या सर्विस कंडीशन के ऊपर ध्यान देना होगा, उसको इम्प्रूव करना होगा। अगर आप यूनिवर्सिटी के स्टैंडर्ड ऑफ education को बढ़ाना चाहते हो तो आपको एडमिशन जो है यूनिवर्सिटी में वो रिस्ट्रिक्ट करनी होगी। मान लो आप 1000 स्टूडेंट पहले यूनिवर्सिटी में ले रहे हो, आप 400 लेना स्टार्ट कर दो, उससे क्या होगा, कंपटीशन बढ़ेगा और इंटेलिजेंट स्टूडेंट ही यूनिवर्सिटी में दाखिल हो सकेंगे। इससे University Education की जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव होगी। इन्होंने बोला कि जो स्कूल आवर्स हैं या हॉलीडेज़ हैं वो सीजनल या लोकल रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप एडजस्ट करो। आप पूरे इंडिया में एक जैसा कैलेंडर इंप्लीमेंट नहीं कर सकते क्योंकि इंडिया बहुत ही बड़ी country है, बहुत ही डाइवर्स country है। तो आप सिर्फ जो है लोकल सीजन या लोकल रिक्वायरमेंट के हिसाब से हर लोकल एरिया में आप वहाँ की छुट्टियाँ या आप वर्किंग आवर डिसाइड करो। इस कमेटी ने बोला कि जो प्राइमरी कोर्स है उसका जो टाइम पीरियड है आप 4 साल फिक्स कर दो। तो अब हम देखते हैं आफ्टर इफेक्ट्स कि इस कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद इंडिया में क्या क्या चेंज हुआ। इस कमेटी ने जो education पॉलिसी को एक अलग सी शेप दे दी, तो education पॉलिसी को स्टेबलाइज करने के लिए बहुत ज़्यादा बड़ा पार्ट प्ले करा। तो देखिए इस कमेटी की जो रिपोर्ट थी वो 1929 में आई थी, बट उस टाइम पे क्या था, वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक डिप्रेशन चल रहा था 1930 से लेकर 1931 तक। तो इस कमेटी के रिकमेंडेशन को इंप्लीमेंट करने के लिए पैसा नहीं था ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास, तो इसकी रिकमेंडेशन को इफेक्टिवली जो है इंप्लीमेंट नहीं करा गया। तो ये थी Hartog Committee 1929।
अगर मैं इसको सम अप करना चाहूँ तो इस कमेटी ने मेजरली क्या करा था कि गवर्नमेंट का जो फोकस है वो Secondary और University Education से शिफ्ट करके primary education या mass education की तरफ बढ़ा दिया था। ये चाहते थे कि आप primary education के ऊपर ध्यान दो, आप mass education के ऊपर ध्यान दो, ताकि जो ओवरऑल इंडिया में education का जो विस्तार हो रहा है वो बहुत बढ़िया हो सके और सारे लोग पढ़ सकें और अच्छी तरह country में कंट्रीब्यूट कर सकें। So thank you, thank you very much.